ऐसे और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दवाएं नमस्कार दोस्तों मैं हर्स आपको बहुत स्वागत करता हूं हर्स वीडियो जियो टीप लाल के एक और फ्रेस टेक्निज अपिसोड में यह हमारा टेक्निज उसका 170 एपिसोड तो चली दोस्तों आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हर्स वीडियो जियो टीप कनल के एक और फ्रेस टेक्निज अपिसोड को दोस्तों आज की पहली ख़़गी बात करत हुए निकल के आरिया साउथ कुरेंड स्मार्टफन नर्माता कंपनी सामसंग के दरब से दोस्तों सामसंग ने अपने फ्लक्सिप डिवाइस को लांच कर दिया है जैसा कि दोस्तों वाज से कुछ दिन पहले सा हमें लेक्स और उमर्स दिखने को मिल धा था चुक कि अपने प्रिवियस टेक्नि एक्प्रेक्सिज में आपको बताया था कि यहां पे नाम आपको देखने को मिलता है इस डिवाइस का Samsung Galaxy S Lite Luxury और यहां पे बात कर लिए से स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेसं के बारे में तो इस डिवाइस में आपको देखने को मिल जाता है 5.8 इंचिस का एक फूल स्टी प्लस डिस्प्ले 18-9 इस्पेक्ट रेशियो वाला यानि के एक इन्फिनिटी डिस्प्ले जेखने को मिलता है प्रोसेसर इस डिवाइस में आपको देखने को मिल जाता है Qualcomm का Snapdragon 660 जो 2.2 GHz का OCTACOR PROCESSOR है यहां पर camera की बात करें तो 16 Megapixel का rear camera 8 Megapixel का front camera F1.7 के परचर आपको देखने को मिल जाती है यानि कि low light में बहुत कमाल का perform करेगा यह device का camera साथी साथ दोस्तों यह device में आपको देखने को मिल जाता है 4GB के दाएं, 64GB के इन बेज्ट स्टोरिक के साथ इस device के प्राइस के बारे हम बात करें तो इस device का प्राइस है वह है तक रिवन तक रिवन 42,000 यानि की 42,000 रुपया और फिरालकली इस device को भी इंडिया में लॉंच नहीं किया गिया है यह device अभी चाइना में ही लॉंच हुआ है इंडिया में इस डिवाइस कोब लॉंच किया जाएगा, ऐसी अभी कोई भी रिपोर्ट सामने निकल के नहीं आई है दोस्तों अगली होगर की बात कर जोई निकल के आ रही है चैनी ज़ा स्मार्टफन नर्माता कंपनी बन प्लस के तरब से दोस्तों जैसे क्याप को मालूम है कि बन प्लस ने हाल मही अपने शिपध भी वाइस को इंडिया के अंधर लाूंज किया था और साथी साथ इस यह पहला सेल था नेकिन पेवियस टेकनिजफट अपाह जो बताया था ये जो सेल था सिर्फ प्राय्म मेंबर रोपी बॉन्प continued के प्राइम मेंबर उनी के लिए था आपको मालू होगा यह डिवाइस इमाजोन एक्सक्लूजिव है अब दोस्तो आज इसका ओपन सेल है यानि कि आज आप इस डिवाइस को खरीदने के लिए इस डिवाइस को तो आप बड़े ही अराम से इमाजोन.in से इस डिवाइस को खर चाइना के अंतरगत पहले ही लॉंच कर दिया गया है लेकिन इस डिवाइस को अभी इंडिया में लॉंच नहीं किया गया है लेकिन इंडिया लॉंच डिवाइस का अर्थात इस डिवाइस को इंडिया में कब लॉंच किया जाएगा वो डेट सामने निकल के आ रही है इस पता चलता है कि Saomi Redmi S2 यानि इस डिवाइस को इंडिया के अंतरगत 7 जून को पेस किया जा सकता है दोस्तों अगली खुबर की बात करत हुए निकल के आ रहे है चैनिजर स्मार्टफ़न निर्माता कमपनी लेनोबो के सब्बैंड मोटो रोला के तरब से दोस्तों ये खबर मैंने आपको कल भी दिया था अर्थाथ प्रेवियस टेक्न जपसेवर्ट में भी दिया थे लेकिन लेकिन दोस्तों आज Conform सामने निकल के आ गया है और दोस्तों पता चलता है कि जो मोटो का स्चपों, इंडिया के अंतरकत बेना रहल द Australians कि लोबा 7a और honor 7c को इंडिया के अंतरगत लांच कर दिया है तुस्तों honor 7a का जो प्राइस है वो है 8999 और honor 7c उसका प्राइस है 9999 रुपया यहां पर स्पेसिपिकेशन के बारे में बात कर लें तो honor 7a में आपको देखने को मिल जाता है 5.7 इंजिस का 18-9 इस्पेक्ट रसीयो वाला एक HD प्लस डिस्प्लेई यहां पको Qualcomm Snapdragon 480 प्रोसेसर देखने को मिल जाता है 3GB की रहा है 32GB किन बें स्टोडेज है 13 प्लस 2 मेगापिक्सल का डूइल रियर क्यामरा है 8 मेगापिक्सल का फ्रेंट कैमरा है दोस्तों बात करें ओनर 7C की तो आपको देखने को मिल जाता है 5.99 इंजिस का HD प्लस डिस्प्ले 18-9 इस्पेक्ट रसीयो वाला यहां पे आपको डूइल क्यामरा देखने को मिल जाता है रियर साइड में आपको बता दिया और ओनर 7C आपको दो वेरेंट देखने को मिलता है जहां पको देखने को मिलता है तीन जिबी की रैम 32 जिबी की इन स्टोरीज के साथ और चार जिबी की रैम अपको वाला है जयसके आपको मालूम है ही दोस्तों कि Apple का smart speaker HomePod पहले से उपलाप देखने को मिल जाएगा दोस्तों के अंतुमखोर की बात करत जो है दोस्तों जो Samsung Galaxy A6 और A6 Plus है इसका सेल इंडिया में स्टार्ट हो गया है अगर आपको इस डिवाइस को खरीदना है तो आप इस डिवाइस को खरीद सकते हैं लेकिन मेरे ओपिनियन में मैं तो कहूंगा कि इस प्राइस में इन डिवाइस को मत खरीदिये क्योंकि दोस्तों उस इस प्राइस में आपको डिवाइस देखने को में जाता है Saomi, Redmi Note 5 Pro, Oppo, Realme, Bun और भी कमाल कमाल के डिवाइस जो इससे कही न कहीं बहुत बेटर हैं अब दोस्तों यहां पर ब्रेंडिंग निकल के चले आती है Samsung की तो कहीं न कहीं कुछ customer मिल जाएं क्योंकि दोस्तों Samsung का brand value है तो कुछ तो customer देखने को मिलेंगे ही क्योंकि बहुत सारे Samsung के diehard fan है उमीद करता हूँ आपको हमारे और से दिया गया Take News का यह एपिसोड पर संदय होगा दोस्तों आज किसमें चार की सुरकेंई पर खतम होती है कर पुने से बतपरसारित होगी तब तक के लिए नमस्कार जयहिंद बंदे मात्रम